चले सीधा आपको उत्तर प्रदेश की सुल्तानपूर लेकर चलते हैं जहांपर पूर्वांचल एक्सप्रेस वेपर एयर शो होने जा रहा है और प्रदानमंत्री नरेंदर मोधी कारिकरब में मौझूद हैं बता दें आपको उसीधी तस्वीरें आप सुल्तानपूर से देख रहे हैं जहांपर पूर्वांचल एक्सप्रेस वेपर भारतिय वायुसेना का एयर शो जारी है और लगातार जो विमान है वो पूर्वांचल एक्सप्रेस वेपर लैंड कर रहे हैं तो सीधी तस्वीरें आ सुल्टानपूर से देख रहे हैं जांपर यह वाई से नकायर शुच जारी है आइए यह जो पर पर सुच प्रश्शनिक पर दो रेडियस तर्ञ जह बनाव दिमस्ट्रेट थे लो आइए आइए a meanwhile the aircraft is positioning itself to fly along the runway from your right to carry out a series of roles as it fly past you up nina ga hai da hai nia or hi rakhye bohaf yiti ji se roll karta hua sukh authority aapke saamne this exquisite maneuvering requires not only a good degree of situational awareness but also absolute mastery on the aircraft and a thorough knowledge of its capabilities sukhoy 30 abab ki baayi taraf se bhoat hi kam gati se uraan bhar raha hai is samei is ki gati keval 200 km prati ghante ki hogi aur is shand me hawaii bhi thamsi gai hai shand me सुखवाई 30 का अब आखरी हवाई करतब वर्टिकल चाली जिसमें आपको जहाज इस नीले आसमान की उचाईयों को छूता हुआ नजर आएगा का अचार्च चाली ओॉत आखको आखको अचाहर बन्य ओपे उडार वित्स थाउम्स झालीज़ एक यदिन एंड़ आखको बन्य ना के आखको झालीज यूड़ी मेक इंदिया और आत्म निर्भर भारत के अभियान के तहद भारतिय वायु सेना ने स्वदेशी वेमानी की उद्योग को प्रुद्साहित करने की दिशा में महत्वपूर्ण प्रयास किये हैं तेजस, Light Combat Helicopter, Intermediate Jet Trainer तथा Advanced Light Helicopter के प्रोजेक्ट इसका जीता जाकता उधारण है संचार प्रणालियों को उन्नत बनाया गया है संचार को बहतर बनाने की दिशा में यह एक अग्रणी एवं महत्वपूर्ण कदम है अतह अच्छी तरह सोचे समझे इस आधुनी की करण के कारिक्रम पर पूर्ण आस्था एवं द्रण विश्वास हमें ओपरेशनल काया कल्प के ऐसे युग में ले जाएगा जिसके चलते हम सामरिक तौर पर और अधिक शक्तिशाली बन सकें देवियों सजनो इस आवास के साथ हमारा मिराज 2000 आकाश में गर्जना भरने को तयार है यह वही मिराज 2000 है जो पर बनाई गई एर स्ट्रिप पर ये एर शो लगातार जाई है और भायू सिना के विमान लगातार अपने फॉर्मेशन के जरिये अपनी शक्ति का एहसास करा रहे हैं और ये मिराज विमान को आप देख रहे हैं जो एक बार फिर से उडान भरने के लिए तयार है आस्मान की उच्चाईयों में जाता ये निराज विमान आसी में शामिल हुए स्पाइडर एरक्राफ्ट को कई बार अफग्रेड और मॉडिपाई किया जा चुका है मेक इन इंडिया कारिक्रम के तहट हिंदुस्तान एन ओटिक्स लिमिटर और एरक्राफ्ट सिस्टम एं टेस्टिंग स्टैबलिश्मेंट के द्वारा इस जाहाज में कई तरह के आधुनिक परिवर्टन किये गए हैं जिसकी मदग से इसकी युद्धक मारक शम्ता में व्रदी हुई है यह जहाज अब आप सभी के सामने आठ अंक की अकरती बनाएगा यह करतब इस जहाज की स्लो स्पीड रेडियस टर्न को दर्शाता है इस तरह का मनुवर दुश्मन के साथ कॉमबेट फाइट में किया जाता है तो बता दें आपको एक्स्विस वेपर ये एर शो जारी है जहाँ पर लडाकु विमान अपने करतब दिखा रहे हैं और अलग-लग फॉर्मिशन के जरिये अपना दम अपनी शक्ती का एहसास करा रहे हैं बता दें आपको सुल्तानपूर में पुर्वांचल एक्स्विस वेपर जिसका उद्गाटन आज हुआ है वहाँ पर ये एर शो जारी है और अलग-लग लडाकु विमान यहाँ पर एर स्ट्रिप पर लैंड हो रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं जैग्वार, मिराज, सुखोई तमाम वो लडाकु विमान जो इस एर स्ट्रिप पर लैंड होकर आगे बढ़े मिराज विमान की लैंडिंग हुई सुखोई ने टच अन गो किया लगातार लडाकों विमानों के जरिये अपनी शक्ती का एसास वायू सिना की और से दिखाये जा रहा है देवियों सजुनस मिराथ 2000 ने आठ अंक की आकरती आप सभी के सामने बनाई है तीवी स्कीन्स पर दिख रहा है ये लडाकों विमान मिराज 2000 है जिसने अभी आठ अंक की आकरती बनाई है और हवा में करतब करता ये मिराज 2000 आठ अंक की आकरती बना रहा है क्या ज़िस्क्श्था झाल अंक की आनक की आकरता अंक की आकारत encrypted बनाई है करता है कि आकरती आष्च्था में है लड़ाकू विमानों की गर्जना से इस दौरान जो महाल है वो बेहदी गर्म जोशी का है और लगातार यहां कारेकर में मौजूद लोग भी और परधान मंत्री नरेंदर मोदी को आप देख रहे हैं जहांपर वो सलामी देते हुए पता दें आपको मिराज 2000 ने आठ अंक की आक्तरिती बनाई है और घातक लड़ाकू विमानों में से एक माना जाता है मिराज 2000 को पूर्वांचल एक्सपेस वेपर ये एर शो हो रहा है जहांपर प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी यूपी सीम योगिया दितना समेत कई नेता मौजूद है तो वहीं वायू सिना के अधिकारी भी इस दौरान मौजूद हैं टीवी स्कीन्स पर आपे सीधी तस्वीरे सुल्तानपूर से देख रहे हैं बान शांग के प्रती हमें तिरंगे जंडे की याद दिलाते हैं इस तिरंगे के दो अंगरक आकाश में सुखोई 30 जहाज सुखोई 30 में आज उड़ान भर रहे हैं जांदास स्टाइलिस वेंकमानदर चहल और फ्लाइट लेटन जैरीग सेंग देवियों सज्जनों इसी के साथ यह पूर्वांचल एक्स्प्रेस राश्ट्र को समर्पित किया जाता है एर आफसर कमानेगिन चीफ एर मार्शल आज दकवर्थ की ओर से मैं आप सभी का धन्यवाद देना चाहते हूं आपको सुल्टानपूर में पूर्वांचल एक्स्प्रेस वेपर ये एर शो किया गया जहां पर तमाम लडाकों विमानों ने चाहे वो जैग्वार हो या मिराज 2000 हो या सुखोई 30 हो तमाम लडाकों विमानों ने अपने कर्तब दिखाए और शक्ति का एहसास कराया लाकों विमानों की गर्जना से मौहौल गर्म जोशी का और ना सिर्फ सुल्टानपूर में बलकी दूर दूर के इलाकों में भी जहां ये दरश्य पहुंच रहे हैं वहां पर मौजूद लोग बेहदी एक्साइटेड हैं पूरी तस्वीरों को देख कर यूपी को पूर्वांचल एक्सपेसवे की सौगात आज प्रणानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्रिप्या एस्ट्रिप पे न जाएं आप अपने सांपर ही बने रहें और समर्पित किया हैं लोगों को कि अभी भी आपके सामने एक्राफ्ट उडान भरेंगे और लांड करेंगे देवियों सज्जनों आप सबसे निवेदन हैं अपने ही स्थ्यान पे बने रहें पता दें आपको ये एर शो अभी भी जारी है और लडाकु विमान अभी भी यहां पर उडान भरेंगे और कर्तब दिखाएंगे पूर्वांचल एक्स्प्रेस वे पर बनाए गई एर स्क्रिप पर ये एर शो हो रहा है मिराज 2000 जैग्वार सुकोई 30 तीनों ही लडाकु विमानों ने कर्तब दिखाएंगे और अलगलग फॉर्मेशन के जरिये अपनी शक्ति का एसास कराया प्रवक्ति कर्दाएंगे झाल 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 जहाज है जिसकी लेंडिंग हुई है इंडियन एरफोर्स का माल वाहक विमान शक्ति का प्रदर्शन भी दिखाई दिया लोगों के बीच गर्जना करता वन थर्टी जे हर्कुली स्विमान आकर्षन का केंज रहा साथी यर्शो में सुखोई और मिराज विमानों की कलाबाजियां भी आपने देखी और इससे पहले उतरप्रदेश का पूरुवांचल इलाका आज उस वक्त एक बड़े मौके का गवा भना जब प्रधानमंती ने भारती वाहिव सेना के सी वन थार्टी जे हर्कुलिस परिवहन विमान से नव निर्मित पूरुवांचल एक्सप्रेस वे पर लैंड किया चैलें के 340 किलोमेटर लंबे पूरुवांचल एक्सप्रेस वे के इसी हिस्से पर प्रधानमंतरी नरेन मोदी को लेकर भारती वाविसेने का विमान उत्र यह एतिहासिक पल पूरुवांचल एक्सप्रेस वे को राष्ट को समर्पित करने के एतिहासिक मौके का भी गवह बना हवा में शांदार करतब भी दिखाए तो यह एयर शो की सीधी तस्वीरें आप देख रहे हैं सुल्तानपुर से जहां पर प्रधानमंतरी नरेंद्र मोदी ने पूरुवांचल एक्सप्रेस वे का उद्गाटन किया है और उस उद्गाटन समाहरों के बाद पूरुवांचल एक्सप्रेस वे पर बनाए गई एर इस्ट्रिप पर यह एर शो आज हुआ जहां पर लडाको विमानों ने अपनी साम्रिक शक्ति का पड़शन किया है सी वन थर्टी जे हरकुलीस विमान जिसमें प्रधान मंतरी नरेन मुदी ने इसी विमान से इस एक्सप्रेस वे पर लैंड किया और इसी विमान से उनकी वाफसी भी हो रही है आप लोगों के मन में सवाल होगा कि आखिर सड़क पर हवाई पट्टी बनाने की जरुवत क्या है और सुल्तानपूर में बनी इस एयर स्ट्रीप की खासियत क्या है तो आईए आपको बताते हैं कि जब भी युद्धी की स्थिती होती है तो हमेशिया एयर बेस दुश्मन का पहला निशाना होते हैं और अगर एयर वेस तभा हो जाये तो एयर ओपरेशन बंध हो जाते हैं इसलिए हर वाई सेना अपने लिए इमर्जेंसी लैंडिंग फिल्ड का इंतिजाम कर रही है भारती वाई सेना ने इससे पहले लखनव आगरा एक्सप्रेस वे और नॉइडा आगरा एक्सप्रेस व पर आप देख रहे हैं पूर्वान चल एक्सप्रेस वे उत्तर प्रदेश के जिसका उद्गाटन प्रधान मंतरी नरेन मोदी नहीं किया और इस मौके पर कई गणमाने लोग मौजूद हैं जितमें उत्तर प्रदेश के मुख्य मंतरी यूगी आधित नाथ और वहां की रा दोबारा उडान भर कर पल भर में दुश्मन को तभा करने में भी सक्षम होंगे इसकी लंबाई 3.5 km और 32 मीटर चौड़ाई है इसके पास ही यातायाद के लिए 60 मीटर चौड़ी सर्विस रोड भी बनाई गई है यह टू लेन रोड है इस पर ही याताया संचालित होता र केवल युद्ध के समय नहीं बल्कि जदी प्राकर्तिक आपदा आतियत और आम लोगों को रहत पहुंचाने के आवश्यक्ता होती है तब भी यह स्प्रिक और हैलिकॉइल बहुती महत्वपून भूमिका का निर्भा करेंगे इससे पहले नवंबर दोहजास तोला में लखनौ आगरा एक्सपेस रे पर गड़ाको विमानों को उतारा गया था जबकि साल दोहजास पंदरा में पहले यमना एक्सपेस रे पर दिल्ली के नजदी मिराज 2000 की लैंडिंग हुई थी महीं आगरा लखनौ एक्सपेस रे पर ही दोहजास सत्रा में C-130J सूपर हर्चुलिस की लैंडिंग के साथ जरूर कमांडों ने मौक ड्रिल की थी तो आपको बता दें आपे सीधी तस्वीरें सुल्तानपुर सर्पलेशन से देख रहे हैं जांपर एर शो के बाद अब प्रधान मंत्री के जाने का कारेकरम है और इस विमान से ही प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी आये थे और इसी से सी वन थर्टी जे हर्कलिस से वापस लोटेंगे और जिसको लेकर ये प्रक्रिया जारी है बता दें आपको इससे पहले इस एर स्ट्रिप पर एर शो हुआ जिसमें लड़ाकु विमानों ने कर्तब दिखाए और अपने शक्ति का एहसास कराया मिराज 2000 सुखोई 30 जैगवार विमानों ने टच अन गो किया तो वहीं मिराज 2000 की लेंडिंग हुई इस एर स्ट्रिप पर कितनी महत्पून है ये हवाई पट्टी इसको लेकर भी जानकारी लगातार दे जा रही है ना सिर्फ आपात इस्तिती में बलकि इस हवाई पट्ट का इस्तिमाल अलगलग जगाओं से अलगलग मौकों पर भी किया जाएगा गरूर कमांडों और स्पेशल कोर्स के कमांडों की इंसर्शन ब्रिल भी दिखाए गई फाइटर एयरक्राफ्ट सुखोई जगवार और मिराज विमानों के फ्लाइपास्ट के साथ ही तूरिकरन एरोबेटिक के टीम ने भी आस्मान में अपना कमाल दिखाया और यह विमान प्रधान मंतरी नरेन मुदी सेथ गणमानी अटितियों को उनके गंतवे तक पहुंशाने के लिए यहाँ पर मौजूद है और पूरवान चल एक्सप्रस्वे की अगर बात की जाए तो यह एक्सप्रस्वे गाजीपुर से शुरू होकर लखनों तक का सफर के बल साड़े चार चार से साड़े चार घंटे में पूरा कर देगा इसके बार लखनों के आगरा का सफर आगरा लखनों एक्सप्रस्वे क के जरीय पूरा होगा यहीं से यमुना एक्सप्रस्वे पर चल कर सीधे नौईडा दिल्ली तक पहुंचा जा सकेगा एक्सप्रस्वे पर सौ किलोमेटर की स्पीट पर वहां चल सकेंगे इस एक्सप्रस्वे पर अठारा फ्लाइओवर साथ रेलवे ओवर ब्रीच साथ बीर् इंटर्चेंज पांच रैंप प्लाजा 271 अंडर पासिर और 525 पुलियों का निर्माण कराए गया है महतोकांग्शी योजना पूर्वांचल एक्सप्रस्वे पूर्वांचल एक्सप्रस्वे लखनओ के चांद सराय गाउं से शुरू होगा जो गाजीपूर में एनेच 31 पर इस फिर हैदरिया गाउं पर खत्म होगा ये गाउं यूपी बौर्डर यूपी बिहार बौर्डर से 18 किलिमिटर पहले पड़ता है तो बतादें आपको इसी ही विमान के जरिये परधानमंत्री नरेंदर मोदी इस एरिस्ट्रिप पर उत्रे थे C-130J के माध्यम से ही परधानमंत्री मोदी इस एरिस्ट्रिप पर उत्रे थे मोदी के वापसी का प्रोग्राम है जिसको लेकर ये प्रिकरिया जारी है बतादें आपको इस एर स्ट्रिप पर इससे पहले एर शो हुआ जिसमें मिराज 2000, सुखोई 30 और जैग्वार लडाकु विमानों ने फ्लाइ पास्ट किया कर्तब दिखाए तो वहीं अब एर शो के बाद प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के वापसी का प्रोग्राम है और इसी C-130 जे हर्कलिस के जरिये प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी वापस लोटने वाले हैं तो बता दें आपको बेहदी महत्पूर ये एरिस्ट्रिप और पूर्वांचल एक्स मेंट शो हुआ जिसमें लडाको विमानों ने फ्लाइपास के जरिये अपनी शक्ति साम्विक शक्ति का एसास कराये तो वहीं अब परदानमंत्री नरेंदर मोदी इस हर्कुलिस विमान से अब वापस लोटेंगे जिसकों लेकर ये प्रिक्रिया जारी है बता दें आपको सुल्तानपुर में पूर्वांचल एक्सप्रेस वेपर मिराज 2000 के लेंडिंग हुई थी तो वहीं उससे पहले सुखोई अथर्टी ने भी फ्लाइपास्ट किया और इस दोरान एरफोर्स के विमान और जाबाज कमांडों ने भी प्रदशनी दिखाई थी एरशो की शुरुआत से पहले तो वहीं अब इस पूर्वांचल एक्सप्रेस वेपर जो एरिस्ट्रिप बनाए गई है इस पर हर्कलिस विमान की मौजूदगी इन तस्वीरों के जरीए दिख रही है तो वहीं परदान मंतरी नरेंदर मोदी इस विमान से वापस लोटने का प्रोग्राम है बता दें आपको इसी हर्कलिस विमान से परदान मंतरी नरेंदर मोदी इस एरिस्ट्रिप परुत्रे थे और कारेकरम में मौजूद हुए थे